मैं राम सिंह सर, कक्षा दस, विषय सामाजिक विज्ञान। सामाजिक विज्ञान में भूगोल भाग दो में हम लोग देखेंगे भूमि उपयोग। इसके पहले वाले भाग में हम लोग देख चुके हैं संसाधन संसाधन के प्रकार, संसाधन संरक्षण संसाधन संरक्षण के कारण, पोषणी, सतत पोषणी विकास। इसके इस वीडियो के अंतर्गत हम लोग देखेंगे भूमि उपयोग। भूमि उपयोग, भू संसाधनों का उपयोग निम्नलिखित उद्देश्यों से किया जाता है। तो इस तरह से देखेंगे भू संसाधन क्या होते हैं। तो भू संसाधन देखेंगे, भूमि एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है जिस पर मानव जीवन, वनस्पति, वन्य जीवन, आर्थिक क्रियाएं, परिवहन एवं संचार आदि भूमि पर ही आधारित हैं। तो भूमि संसाधन पर ही सभी ये चीज़ें आधारित होती हैं। तो इस तरह देखेंगे हम लोग भू का उपयोग कहाँ कहाँ या भूमि का उपयोग कहाँ कहाँ करते हैं। तो पहला हम लोग जो उपयोग करते हैं वह वन के लिए। तो देखेंगे यह संपूर्ण भूमि का संपूर्ण जो भूमि है उसका उन्नीस प्रतिशत भाग पर वन पाए जाते हैं। यहाँ पर भूमि का पूरा उन्नीस प्रतिशत, जबकि यह कम से कम तैंतीस प्रतिशत होनी चाहिए, लेकिन यह वर्तमान में देखेंगे उन्नीस प्रतिशत भूमि पर ही क्या है, वन क्षेत्र पाए जाते हैं। तो इस तरह से पहला जो उपयोग हम लोग किए वन क्षेत्र में किया जाता है। दूसरा है कृषि के लिए अनुपलब्ध भूमि। तो कृषि के लिए अनुपलब्ध माने जो खेती करने के लिए उपयोगी जो उपलब्ध ना हो, जो कृषि करने के लिए, खेती करने के लिए उपलब्ध ना हो, उसे हम कृषि अनुपलब्ध भूमि कहेंगे। जैसे देख लेंगे पहला बंजर तथा कृषि अयोग्य भूमि। बंजर तथा कृषि अयोग्य भूमि यानी ऐसी भूमि जहाँ पर खेती या कृषि कार्य नहीं किए जाते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं, बंजर अयोग्य कृषि भूमि कहा जाता है। दूसरा देखेंगे उसमें गैर कृषि प्रयोजनों में लगाई गई भूमि। तो गैर कृषि में लगाई गई देखेंगे जैसे कि गैर कृषि प्रयोजनों में लगाई गई भूमि जैसे इमारतें, सड़क, उद्योग इत्यादि। तो गैर कृषि माने जहाँ खेती के अलावा, माने खेती के अलावा दूसरे कार्यों में लगाई जाती है, भूमि का उपयोग किया जाता है, तो उसे गैर कृषि प्रयोजन में लगाई गई भूमि कहते हैं। तो इस तरह से देखेंगे जहाँ जैसे इमारत बनाने में, सड़क बनाने में, उद्योग धंधे लगाने में इत्यादि में उपयोग किया जाता है, तो ऐसे भूमि को हम लोग क्या कहेंगे, गैर कृषि प्रयोजन में लगाई गई भूमि।
अगला जो देखेंगे उपयोग है इसका, परती भूमि के अतिरिक्त अन्य कृषि अयोग्य भूमि, जैसे स्थायी चरागाह देखेंगे जो कि पूर्ण रूप से स्थायी रूप से चरागाह का निर्माण किया जाता है, जहाँ पर पशुओं को चराया जाता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, स्थायी चरागाह, जहाँ पर हमेशा के लिए वह भूमि केवल चरागाह के लिए ही उपयोग की जाती है। अगला जो देखेंगे हम लोग है विविध वृक्षों, वृक्ष फसलों तथा उपवनों के अधीन भूमि, माने कुछ ऐसे भूमि है जहाँ पर विविध प्रकार की वृक्षें, वृक्षों के लिए किया जाता है, वृक्ष फसलों के लिए किया जाता है तथा उपवनों के लिए किया जाता है। तो यह भी इस तरह से भी हम लोग क्या कहते हैं, भूमि का उपयोग करते हैं। अगला जो है कृषि अयोग्य बंजर भूमि, जहाँ पाँच से अधिक वर्षों से खेती न की गई हो, यानी कुछ ऐसी भूमि होती है जो कृषि योग्य होती है लेकिन वहाँ पर कई वर्षों से खेती नहीं की जाती है, तो ऐसे ऐसे कृषि को या कृषि योग्य भूमि को हम लोग कृषि योग्य बंजर भूमि कहा जाता है कि जहाँ पर खेती करने योग्य होता है लेकिन वहाँ पर कई वर्षों से खेती न की जा रही हो। तो इस तरह से देखेंगे यह थी परती भूमि के अतिरिक्त अन्य कृषि अयोग्य भूमि। अगला जो है परती भूमि। परती भूमि किसे कहते हैं? परती भूमि के ऐसी भूमि जहाँ एक वर्ष या उससे कम समय से खेती न की गई हो, तो ऐसे भूमि को हम लोग क्या कहते हैं, परती भूमि। परती भूमि में भी हम लोग देखेंगे कौन कौन से परती भूमि होते हैं। पहला वर्तमान परती भूमि। वर्तमान परती भूमि जहाँ एक कृषि वर्ष या उससे कम समय से खेती न की गई हो, माने जहाँ पर एक वर्ष से खेती नहीं की गई है, ऐसी भूमि को हम लोग क्या कहते हैं, वर्तमान परती भूमि कहते हैं। दूसरा जो है वह है क्या, पुरातन। पुरातन परती यानी जहाँ एक से पाँच वर्ष किसी से खेती न की गई हो, तो ऐसे कृषि को, ऐसे भूमि को हम लोग क्या कहेंगे, पुरातन परती। जहाँ पर माने एक से लेके पाँच वर्ष तक कृषि कार्य नहीं किए गए होते हैं, ऐसे भूमि को हम लोग किसके अंतर्गत रखते हैं, पुरातन परती के अंतर्गत। तो इस तरह से हम लोग देख लिए कि भूमि उपयोग, भूमि का उपयोग कैसे करते हैं, किस रूप में करते हैं। तो इस तरह से वन के क्षेत्र में उपयोग किया जाता है, कृषि के लिए अपनी कुछ भूमि होती है, परती भूमि के अतिरिक्त अन्य कृषि अयोग्य भूमि होती है, परती भूमि होती है। तो इस तरह से हम लोग अब अगले टॉपिक पर चलेंगे। जो अगला टॉपिक है हम लोग का मृदा अपरदन। भूमि के कटाव और उसके बहाव की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहा जाता है। माने भूमि के कटाव और उसके बहाव की प्रक्रिया को मृदा अपरदन कहा जाता है। माने मृदा अपरदन किसे कहते हैं? इस तरह से देखिए भूमि के कटाव और उसके बहाव की प्रक्रिया को ही मृदा अपरदन कहा जाता है। माने जो देखेंगे हवा के माध्यम से या जल के माध्यम से जो भूमि का कटाव होता है या जो क्षरण होता है उसी को क्या कहा जाता है, मृदा अपरदन कहा जाता है।
इसके बाद मृदा अपरदन। मृदा अपरदन के कारण, मृदा अपरदन के निम्न कारण है, जिसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे भौतिक कारण। इसमें भौतिक कारण, भौतिक कारण कौन कौन है हम लोग देख लेंगे। भौतिक कारण के अंतर्गत पहला, मृदा अपरदन के लिए उत्तरदायी मुख्य भौतिक कारक निम्नलिखित हैं। इसमें पहला, ढाल वाली भूमि पर अपरदन समतल भूमि की अपेक्षा ज़्यादा होता है। देखेंगे जो ढलान नुमी भूमि होती है वह समतल भूमि की अपेक्षा इस पर जो अपरदन या मिट्टी का कटाव ज़्यादा होता है। तो यह जो कारण होता है यह भौतिक कारण के अंतर्गत आता है। दूसरा, तीव्र व मूसलाधार वर्षा से मृदा अपरदन होता है। देखिए कभी कभी जब तेज वर्षा, बहुत तेज वर्षा होती है, मूसलाधार वर्षा होती है, तो उससे भी मिट्टी का कटाव ज़्यादा होता है। तो यह भी एक कारण है जिसके वजह से यह भौतिक कारण के अंतर्गत मृदा का अपरदन इसके माध्यम से होता है। अगला जो कारण है, पवने तथा आंधी का रूप ले लेती हैं तो बहुत बड़ी मात्रा में मृदा उड़ाकर ले जाती हैं। जो तीसरा कारण है वह हवाएं, बहुत जब हवाएं कभी तेज हवा का या बहुत तेज रूप ले लेती हैं, बहुत तीव्रता से बहती हैं, तो उस समय भी बड़ी मात्रा में मृदा को उड़ाकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाती हैं, तो इसके द्वारा भी मिट्टी का क्या होता है, अपरदन होता है। तो इस तरह से हम लोग देख लिए कि मृदा अपरदन के जो भौतिक कारक होते हैं कौन कौन होते हैं। देखेंगे पहला जो ढलान नुमा भूमि होती है वह समतल भूमि की अपेक्षा ढलान नुमा भूमि पर ज़्यादा भूमि मृदा अपरदन होता है। और दूसरा तीव्र और मूसलाधार वर्षा के कारण भी होता है और तेज हवाओं के चलने के कारण भी मृदा अपरदन होता है। अगला जो हम लोग कारण देखेंगे वह है मानवीय कारण। अगला जो कारण क्या है, मानवीय कारण। मृदा अपरदन के लिए उत्तरदायी मानवीय कारक निम्न हैं, जो इस प्रकार हैं। पशुओं द्वारा अत्यधिक चराई से भूमि पर वनस्पति का आवरण समाप्त हो जाता है। पहला जो कारण है मानवीय कारण में कि मृदा अपरदन होता है, तो वह है पशुओं को अत्यधिक चराई करना, माने उसको अनियमित चराई करने से भी क्या होता है, उनके खुर के माध्यम से भूमि की कटाव होती है, जिसके वजह से वह हवा या जल के माध्यम से वह एक स्थान से दूसरे स्थान चलता चला जाता है। तो इस तरह से इस कारण को क्या कहा माना जाता है, मानवीय कारण, जिसके द्वारा भूमि मृदा का अपरदन होता है। अगला जो है वनों के कटाव के कारण मृदा अपरदन होता है। और देखेंगे वनों के कटाव के कारण भी मृदा का अपरदन होता है। हम देख रहे हैं अंधाधुंध मनुष्य अपने उपयोग के लिए वनों का को काट रहा है, जिसके कारण भी देखेंगे मृदा अपरदन हो रहा है। तो यह भी एक कारण है, वनों की अंधाधुंध कटाई भी मृदा अपरदन का एक कारण है। अगला देखेंगे कृषि के गलत तरीकों से भी मृदा अपरदन होता है। देखेंगे अगला जो मानवीय कारक के अंतर्गत है कृषि का गलत तरीका, माने खेती करने का जो गलत तरीका है उसके कारण भी क्या होता है, भूमि का अपरदन होता है। तो इस तरह से देखेंगे ये सभी मानवीय कारक के अंतर्गत आते हैं, माने पशुओं को अत्यधिक चराई से, माने अधिक पशुओं को अनियमित चराई करने से भी क्या होता है, मृदा का अपरदन होता है। वनों के को काटने से भी मृदा अपरदन होता है। कृषि के गलत तरीकों से, जैसे उसे कृषि तकनीकी के आधार पर कृषि कार्य करना जाए, उसके नियमों का या तरीकों का उपयोग न करने से भी क्या होता है, कृषि मृदा का अपरदन होता है। तो इस तरह से हम लोग देख लिए कि यह सब मानवीय <clears throat> कारक थे। अगले टॉपिक पर हम लोग चलेंगे, जो आगे है वह है मृदा अपरदन को रोकने के उपाय। मृदा अपरदन को रोकने के निम्नलिखित उपाय हैं। तो इस तरह से इसमें पहला देखेंगे, वनों वनारोपण से मृदा अपरदन की प्रक्रिया रोकी जा सकती है। इस तरह से देखेंगे अधिक से अधिक वृक्षों को लगाने से हम मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। तो यह पहला उपाय है जिसके माध्यम से हम मृदा या भूक्षरण को रोक सकते हैं। इसी को मृदा अपरदन या भूक्षरण भी कहते हैं। भूमि का क्षरण होना या मृदा का अपरदन होना दोनों एक ही चीज़ है। तो इस तरह से अधिक से अधिक हम वृक्षों को लगाकर भी मिट्टी के कटाव को रोक सकते हैं। दूसरा जो उपाय है, नदियों पर बांध बनाकर मृदा अपरदन रोका जा सकता है। इस तरह से देखेंगे जो नदियाँ बह रही हैं उस पर अगर हम बांध बनाते हैं तो नदी का बहाव कम होगा, जिसके द्वारा भी मिट्टी के कटाव कम होंगे। तो इस तरह से हम लोग पहले वृक्षों, अधिक से अधिक वृक्षों का का रोपण करके या वृक्ष लगाकर भी हम क्या कर सकते हैं, मृदा अपरदन रोक सकते हैं। दूसरा देखेंगे नदियों पर बांध बनाकर भी हम क्या कर सकते हैं, मृदा क्षरण को या भूमि क्षरण को या मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। अगला जो है पशु चारण पर प्रतिबंध लगाकर मृदा अपरदन को नियंत्रित किया जा सकता है, या जो पशुओं के अनियंत्रित चराई है उसके लिए एक निश्चित चरागाह बनाकर भी हम पशुओं के अनियमित चराई को रोक कर भी हम लोग क्या कर सकते हैं, मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। अगला जो देखेंगे है वह अगला ढाल वाली भूमि पर सीढ़ीदार तकनीकी से कृषि करके मृदा अपरदन को रोका जा सकता है। अगला जो उपाय है जिसके द्वारा हम भू अपरदन को या मृदा अपरदन को मिट्टी मिट्टी मृदा अपरदन को रोक सकते हैं, वह है भूक्षरण को। ढाल वाली जो भूमि होती है उस पर सीढ़ी नुमा सीढ़ी नुमा तकनीकी का प्रयोग करके हम लोग क्या कर सकते हैं, वह मृदा अपरदन को रोक सकते हैं। तो इस तरह से हम लोग देख लिए इसमें, इस वीडियो के माध्यम से भूमि का उपयोग किस तरह से भूमि का उपयोग कहाँ कहाँ किया जाता है और मृदा अपरदन किसे कहते हैं, मृदा अपरदन के क्या कारण हैं, उसमें भौतिक कारक, मानवीय कारक और मृदा अपरदन को रोकने के कौन कौन से उपाय हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। अब अगले वीडियो में हम लोग इसके आगे अध्ययन करेंगे।